दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel Scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का vocab एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं, क्योंकि इन सेशंस का मकसद है आपकी vocab पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो vocab सेशंस है ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे vocab शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो दोस्तों, आज का हमारा सबसे पहला वर्ड है स्टेक। स्टेक का मतलब होता है दाव पे लगाना और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है असर्ट या फिर क्लेम, यानी कि दाव पे लगाना कोई चीज़। एग्जाम्पल इसका है she staked her career on fighting for the rights, यानी कि उसने अधिकारों के लिए लड़ने पर अपना करियर भी दाव पर लगा दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्टेक इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है पेरिफेरल। पेरिफेरल का मतलब होता है कमतर या फिर गौड़, यानी कि कोई चीज़ कम दर्जे की होना या फिर उसे कम आंका जाना, कम आंकना, उसे हम कहेंगे पेरिफेरल। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है अनइम्पॉर्टेंट, यानी कि जो चीज़ ज़रूरी नहीं होती उसे हम कहेंगे पेरिफेरल या फिर अनइम्पॉर्टेंट। एग्जाम्पल इसका है her points are considered peripheral in the meeting discussion, यानी कि मीटिंग के डिस्कशन में उसकी बातों को कमतर आंका गया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो पेरिफेरल इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then हम इसी के साथ आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। Then इसके बाद हमारा अगला वर्ड है इंडक्शन। इंडक्शन का मतलब होता है प्रवेश, यानी कि शामिल होना, किसी का ऐड हो जाना, शामिल हो जाना, उसे हम कहेंगे इंडक्शन। किसी पोस्ट या फिर ऑर्गेनाइजेशन में किसी का शामिल होना, उसे इंडक्शन कहा जाता है। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है इन्वॉल्व या फिर इंक्लूड, यानी कि शामिल होना। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है the induction of a new member is an opportunity for us to celebrate diversity, यानी कि नए सदस्य का शामिल होना हमारे लिए विविधता का जश्न मनाने का एक अवसर है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो इंडक्शन इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ ले सकते हैं। Then इसके साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ।
देन हमारा नेक्स्ट वर्ड है श्राउड। श्राउड का मतलब होता है गुप्त रखना, यानी कि छुपाना या फिर कवर करना किसी चीज़ को, उसे हम कहेंगे श्राउड। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है कवर या फिर हाइड, यानी कि छुपाना या फिर छुपाने की कोशिश करना। एग्जाम्पल इसका है the influencer's post was shrouded in controversy, यानी कि विवादों में इन्फ्लुएंसर की पोस्ट को छुपा दिया गया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो श्राउड इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसके साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन उसके बाद हमारा अगला वर्ड है ओवर्टली। ओवर्टली का मतलब होता है खुले तौर पर, यानी कि बिना कुछ छुपाए खुलकर बोलना, उसे हम कहेंगे ओवर्टली। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडवर्ब है। सिनोनिम इसका होता है अनकंसील, यानी कि जो चीज़ छुपाई ना गई हो उसे हम कहेंगे unconceal. For example, she express her opinions overtly, यानी कि उसने अपनी राय खुलकर बताई। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो ओवर्टली इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसके साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन इसके बाद हमारा अगला वर्ड है डिसर्निबल। डिसर्निबल का मतलब होता है पहचानने योग्य या जो चीज़ आसानी से दिख जाए उसे हम कहेंगे डिसर्निबल। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है विजिबल या फिर नोटिसेबल, यानी कि जो चीज़ आसानी से दिख जाए, पहचानी जाए, उसे हम कहेंगे discernible. For example, the difference between the two is readily discernible, यानी कि दोनों के बीच का अंतर आसानी से पहचाना जा सकता है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो डिसर्निबल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन इसके बाद हमारा अगला वर्ड है शनानिगन्स। शनानिगन्स का मतलब होता है चालबाजी या फिर कपट करना, उसे हम कहेंगे शनानिगन्स। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है डिसऑनेस्ट, यानी कि बेईमान। एग्जाम्पल इसका है his shenanigans at work led to his dismissal from the company, यानी कि काम पर उसकी चालबाजी के कारण उसे कंपनी से निकाल दिया गया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो शनानिगन्स इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसके साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा अगला वर्ड है लाइन। लाइन का मतलब होता है गिरवी रखना कोई चीज़, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है पजेशन, यानी कि स्वामित्व जताना या फिर कोई चीज़ गिरवी रखना। एग्जाम्पल इसका है the dealership placed a lien on the car, यानी कि डीलर ने कार को गिरवी रख लिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो लाइन इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ।
देन इसके बाद हमारा अगला वर्ड है स्टॉल। स्टॉल का मतलब होता है रुक जाना या फिर रुकावट आना, बाधा आना, उसे हम कहेंगे स्टॉल। ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है डिले या फिर इंटरप्ट, यानी किसी चीज़ में देरी होना या फिर रुकावट आना, उसे हम कहेंगे डिले या फिर इंटरप्ट, जो कि स्टॉल का सिनोनिम है। एग्जाम्पल इसका है the construction project is stalling due to a lack of funding, यानी कि कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट फंड्स की कमी होने के कारण रुक गया या फिर उसमें रुकावट आ गई। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्टॉल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ आगे बढ़ेंगे आज के हमारे लास्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा लास्ट वर्ड कौन सा है। तो आज का हमारा लास्ट वर्ड है स्कटल। स्कटल का मतलब होता है असफल होना और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है फेल, यानी कि असफल होना। एग्जाम्पल इसका है such threats could scuttle the peace conference, यानी कि ऐसी धमकियाँ शांति सम्मेलन को असफल बना सकती है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्कटल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.